हेलो फ्रेंड्स, welcome आपका हमारे चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम बात करेंगे UP ITI result के बारे में। जी हाँ दोस्तों, UP ITI का जो सेकंड राउंड का रिजल्ट है वह आ गया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने UP ITI का फॉर्म भरा था और पहले रिजल्ट में आपका नाम नहीं आया था, आपने गवर्नमेंट कॉलेज से डाला था या प्राइवेट कॉलेज से डाला था, अगर पहले राउंड में आपका रिजल्ट नहीं आया था, आपको कोई भी कॉलेज नहीं मिला था, जो सेकंड राउंड का रिजल्ट है वह आ गया है। और आप कैसे चेक करेंगे कि इस बार आपका नाम आया है कि नहीं, आपको कौन सा कॉलेज मिला है, तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिए, जिससे कि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए अब बात करते हैं UP ITI result के बारे में। तो फ्रेंड्स देखिए, UP ITI का जो सेकंड राउंड का रिजल्ट है वह आ गया है और आप इसको कैसे डाउनलोड करेंगे चलिए हम आपको बताते हैं। तो क्या करना है आपको कि आपको अपने मोबाइल के किसी भी एक ब्राउज़र में जाना है। तो चलिए हमने यूसी ब्राउज़र को ओपन किया और यहाँ पे आप जो है सर्च करिए upscvt.up.nic.in। तो जब फ्रेंड्स आप इतना सर्च करेंगे तो कुछ इस तरह से रिजल्ट ओपन होगा और यहाँ पे सबसे ऊपर जो वेबसाइट आपको दिख रही है यह आप इस पर क्लिक कर दीजिए। जब फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप ऊपर ही देखेंगे तो सबसे ऊपर दिखा रहा है कि प्रवेश 2019 का द्वितीय आवंटन परिणाम राजकीय, फिर उसके नीचे लिखा है कि प्रवेश 2019 का द्वितीय आवंटन परिणाम निजी। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि फॉर्म को भरते वक्त आपने अगर राजकीय के लिए केवल अप्लाई किया था तो आप राजकीय पे क्लिक करिए, और अगर आपने फॉर्म भरते वक्त केवल निजी प्राइवेट चूज किया था, मतलब प्राइवेट कॉलेज आपने चूज किया था एडमिशन लेने के लिए, तो आप प्राइवेट पे ही क्लिक करिए। लेकिन फ्रेंड, बहुत सारे स्टूडेंट को कन्फ्यूजन है कि उन्होंने दोनों कॉलेज चूज किया था, सरकारी भी चूज किया था और प्राइवेट भी चूज किया था। तो उनके लिए यह चीज़ है कि आप क्या करिए, एक बार राजकीय पे क्लिक करके अपना रिजल्ट देख लीजिए और एक बार जो है निजी पे क्लिक करके अपना रिजल्ट देख लीजिए। इन्हीं दोनों में से किसी में आपको कॉलेज मिल जाएगा। अगर इन दोनों में भी आपका रिजल्ट शो नहीं हो रहा है फ्रेंड, तो मतलब आपका जो नंबर है, परसेंटेज है, उस हिसाब से अभी आपका merit list में नाम नहीं आया है, इसलिए अभी आपको कॉलेज नहीं मिला है। तो अगर आपने निजी और प्राइवेट दोनों कॉलेज चूज किया था तो इसी तरह आप देख सकते हैं फ्रेंड। तो चलिए आपको क्लिक करके दिखा देते हैं कि कैसे चेक करेंगे रिजल्ट को। तो जैसे मान लीजिए आपने राजकीय के लिए अप्लाई किया था, तो यहाँ से आप राजकीय पे क्लिक कर दीजिए।
और जब आप राजकीय पे क्लिक करेंगे तो अभी यह ओपन होगा। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से यह ओपन होगा और यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको जो है कि रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है और डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है और उसके बाद सबमिट कर देना है। इतना करने के बाद फ्रेंड्स आपको आपका रिजल्ट दिख जाएगा। तो फ्रेंड्स चलिए इस वीडियो को स्टॉप करते हैं। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगली एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।